नमस्कार दोस्तों, India China border dispute से संबंधित पिछले दो से तीन दिनों में काफी इंपॉर्टेंट घटनाक्रम हुआ है। काफी सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जो क्लियर तो नहीं हैं, लेकिन एनालाइज करने पर बहुत कुछ इंडिकेट करते हैं। इस वीडियो में हम उन्हीं पॉइंट्स को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। कल देखो ऑल पार्टी मीटिंग में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा एक इंपॉर्टेंट बात कही गई। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्पीच में कहा, किसी ने हमारे बॉर्डर में घुसपैठ नहीं की है और हमारी किसी भी पोस्ट पर China की आर्मी ने कब्जा नहीं किया है। जब प्रधानमंत्री मोदी ने यह बात कही तो क्वेश्चंस उठने स्टार्ट हो गए। अगर किसी ने हमारे बॉर्डर में घुसपैठ नहीं की है तो 15 जून को जो कुछ हुआ हमारे सैनिकों के बीच और चीन के सैनिकों के बीच झपट हुई, वो क्यों हुई? अगर चीन के सैनिक हमारी टेरिटरी में नहीं आए, इसका मतलब तो यह हुआ हमारे सैनिक उनकी टेरिटरी में गए थे और वहीं पर लड़ाई हुई। इसका मतलब तो यह भी निकलता है जैसे इंडिया ने गलवान वैली China को सीड कर दी हो, क्योंकि इंडिया ने एक प्रकार से मान लिया कि China के सैनिक तो हमारे यहां पर आए ही नहीं, फाइट हुई उनकी टेरिटरी में, मतलब वो गलवान वैली China की है। लेकिन देखो ये स्टेटमेंट्स जितनी सिंप्लीफाई लग रही हैं उतनी सिंप्लीफाई ये स्टेटमेंट्स है नहीं। इन स्टेटमेंट्स में बहुत ज्यादा गहराई छुपी है। अभी कुछ ही मिनटों पहले की बात है, प्रधानमंत्री ऑफिस के द्वारा एक क्लैरिफिकेशन जारी किया गया। क्लैरिफिकेशन में यह लिखा गया था कि प्रधानमंत्री मोदी के कहने का मतलब यह था कि China के सैनिकों ने इंडिया में घुसपैठ करने की कोशिश की, घुसपैठ कर नहीं पाए वो, मतलब दोनों चीजों में फर्क है। एक तो हम यूं कहें कि घुसपैठ नहीं हुई इंडिया में, इसका मतलब यह तो नहीं है ना कि घुसपैठ की कोशिश भी नहीं हुई। हुआ क्या एक्चुअली, जैसा आपको पता है मई के फर्स्ट वीक से ही ऑलमोस्ट India China border पर पांच से छह पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर दोनों देशों की फोर्सेस आमने सामने हैं। कुछ पॉइंट्स की बात करें, Galwan valley, Gogra post, Pangong lake region और सिक्किम में नकुला पास रीजन। टेंशन्स को कम करने के लिए 6 जून को कोर्प्स कमांडर की मीटिंग हुई थी, जिसमें यह तय हुआ था चार पॉइंट्स पर दोनों देशों की जो आर्मी है वो डिसएंगेज करेगी, यानी दो किलोमीटर पीछे चली जाएगी, और उसमें से एक पॉइंट था गलवान वैली रीजन का। आप ये मैप देखिए और ज्यादा क्लैरिटी आएगी। पॉइंट नंबर ये 14 जो है यहीं पर लड़ाई हुई। एक्चुअली 6 जून के एग्रीमेंट के अनुसार होना तो डिसएंगेजमेंट चाहिए था, बट हमारी आर्मी के कर्नल सतीश बाबू जब 15 जून को चेक करने के लिए गए तो इस पॉइंट के पास एलएसी पर इंडिया की साइड, ध्यान दीजिएगा वर्ड्स पर, एलएसी पर इंडिया की साइड China ने एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ था। अभी तक हमने पहले के आर्टिकल्स में इस स्ट्रक्चर को टेंट का नाम दिया। एक्चुअल में डिसएंगेजमेंट के बावजूद एलएसी पर इंडिया की साइड China की आर्मी एक वॉच टावर बनाना चाहती थी, वॉच टावर, जिसकी सहायता से इस रोड पर होने वाली एक्टिविटीज को मॉनिटर किया जा सके। गलवान वैली में भी इंडिया की एक्टिविटीज जो हैं उनको मॉनिटर किया जा सके। इवन इंडिया की आर्मी ये आगे जो काराकोरम पास तक ट्रक्स लेके जाएगी तो उनको मॉनिटर किया जा सके। इस वजह से इंडिया की साइड एलएसी के पास China की आर्मी डिसएंगेजमेंट के बावजूद एक वॉच टावर रखना चाहती थी। अगर ये वॉच टावर या फिर ऑब्जर्वेशन वाली पोस्ट बन जाती तो ये हमारे इंटरेस्ट के बहुत ज्यादा अगेंस्ट होती, लेकिन कर्नल सतीश बाबू और बाकी सोल्जर्स ने विरोध किया इसका और इसी चक्कर में लड़ाई हुई। तभी तो कहा जा रहा है हमारे बहादुर सैनिकों ने जो बलिदान दिया वो व्यर्थ नहीं है, क्योंकि उन्होंने इस ऑब्जर्वेशन वाली पोस्ट को नहीं बनने दिया। और बाद में तो जैसा 6 जून को तय हुआ था डिसएंगेजमेंट हो गया। मतलब गलवान वैली रीजन में China ने इंडिया की टेरिटरी पर कब्जा किया है, ये बात सच नहीं है। इंडिया की साइड वो किसी प्रकार का कोई स्ट्रक्चर नहीं क्रिएट कर पाए हैं। जितना पहले तक वो आगे आते थे वहीं तक चाइनीज आए हैं। और पीएमओ के द्वारा जो स्टेटमेंट क्लैरिफिकेशन कुछ ही देर पहले रिलीज की गई, ये क्लैरिफिकेशन उसके हिसाब से ही है कि चाइनीज ने घुसपैठ करने की कोशिश की, मतलब पॉइंट 14 के पास एलएसी पर इंडिया की साइड उन्होंने एक ऑब्जर्वेशनल पोस्ट या फिर वॉच टावर बनाने की कोशिश की, लेकिन कर्नल सतीश बाबू और बाकी बहादुर सैनिकों के बलिदान के बदौलत वो चाइनीज सैनिकों की कोशिश सफल नहीं हो पाई। ये तो हमने बात की गलवान वैली और कुछ दूसरे पॉइंट्स की, मतलब तीन और पॉइंट्स हैं उन पर भी डिसएंगेजमेंट हो गया जिनके बारे में तय हुआ था 6 जून की मीटिंग में, कोर्प्स कमांडर लेवल की जो मीटिंग हुई थी। लेकिन देखो सबसे डिफिकल्ट जो जगह है जहां पे आसानी से समझौता नहीं होगा वो है Pangong सो लेक रीजन। यहां पर आप ये मैप देखिए, ये नीचे है Pangong सो लेक, ये फिंगर्स हैं, फिंगर्स मतलब माउंटेनियस स्पर्स हैं। China के हिसाब से एलएसी ये है, इंडिया के हिसाब से एलएसी ये है। देखो पहले क्या होता था, इंडिया के सैनिक finger 8 तक पेट्रोलिंग के लिए जाते थे, और China के सैनिक finger फोर तक पेट्रोलिंग के लिए आते थे। मतलब ये जो रीजन है ना, बीच में ये वाला, इसे आप बफर जोन कह सकते हो, क्योंकि इस रीजन में दोनों देशों के सैनिक पेट्रोलिंग किया करते थे। लेकिन अब क्या हुआ है, अब चाइनीज ने काफी ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर इस रीजन में क्रिएट कर लिया है। रोड तो उन्होंने पहले ही बना रखी थी, मोटरेबल रोड, उसके अलावा और बहुत सारा उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर यहां पे डेवलप कर लिया है, जैसे बोट्स को खड़ा करने के लिए एक शेड यहां पे डेवलप कर लिया है और काफी सारे बंकर्स वगैरह भी उन्होंने पहाड़ों पर ऊपर वाली जगह पर बना लिए हैं। तो मतलब उन्होंने एक प्रकार से साफ कर दिया है, अब हम यहां रुकने वाले हैं और इंडियंस के लिए यहां पर पेट्रोलिंग करना अब मुश्किल हो जाएगा। तो प्रधानमंत्री मोदी की जो स्टेटमेंट है, किसी ने हमारी टेरिटरी में घुसपैठ नहीं की है, तो इसका मतलब क्या अब हम इस रीजन को हमारा हिस्सा नहीं मानते? क्योंकि चाइनीज ने यहां पे परमानेंट स्ट्रक्चर बना लिया है काफी सारा। तो हमारी स्टेटमेंट कि किसी ने हमारे एरिया में घुसपैठ नहीं की है, तो क्या हम ये एरिया China को सीड कर रहे हैं? ये निकल के आता है प्रधानमंत्री मोदी की स्टेटमेंट से। क्योंकि देखो बात यह भी है ना, हमारी आर्मी के जवान पहले Finger एट तक जाते थे, लेकिन अब चाइनीज हमें नहीं अलाउ कर रहे हैं। मतलब पहले जो ये बफर जोन हुआ करता था जिसमें दोनों देशों के जवान पेट्रोलिंग किया करते थे, अब सिर्फ China के करेंगे, China के कंट्रोल में ये रीजन रहेगा, वो इंडिया के जवानों को यहां पर नहीं आने दे रहे हैं। तो फिर हम इस बात को जोर शोर से क्यों नहीं उठा रहे हैं कि ये हमारी टेरिटरी है और हमारी टेरिटरी में China के द्वारा घुसपैठ की गई है। ये आवाज ना उठा के तो इसका मतलब हम एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये हमारी टेरिटरी नहीं है। लेकिन देखो इंटरप्रिटेशन का ये सिर्फ एक वर्जन है। इंटरप्रिटेशन का दूसरा वर्जन ये है कि ये जो रीजन था ये बफर जोन था, सीधा सीधा हमारे कंट्रोल में नहीं था। तो प्रधानमंत्री मोदी का कहने का मतलब ये है हमारी टेरिटरी में किसी ने घुसपैठ नहीं की है, मतलब हमारे कंट्रोल वाली टेरिटरी में किसी ने घुसपैठ नहीं की है। ये जो एरिया था ये टोटली पहले भी हमारे कंट्रोल में नहीं था, अभी भी हमारे कंट्रोल में नहीं है। वो बात अलग है कि अब चाइनीज हमें इस रीजन में पेट्रोलिंग नहीं करने दे रहे हैं। इसके बाद देखो तीसरा वर्जन ये है प्रधानमंत्री मोदी की स्टेटमेंट के इंटरप्रिटेशन का कि एक प्रकार से इंडिया ने China को मौका दिया है, आप अपना फेस सेव कीजिए, अपनी इज्जत बचाइए और इस एरिया को खाली कर दीजिए। ऐसा मौका इंडिया ने अब चाइनीज को दिया है, क्योंकि इंडिया ने यह माना है कि यह बफर जोन है, यहां पर दोनों देशों की आर्मी पहले पेट्रोल किया करती थी, तो अब हमने आपको एक रूम दिया है, आप अपना फेस सेव करके अपने सैनिकों को यहां से ले जाइए और जो परमानेंट स्ट्रक्चर है उसे आप खत्म कर लीजिए। इस प्रकार का हो सकता है कोई एग्रीमेंट या फिर किसी बात पर सहमति बनी हो डिप्लोमेटिक चैनल्स के थ्रू या फिर मिलिट्री चैनल्स के थ्रू। ये तो देखो बाद में पता लगेगा अगर चाइनीज इस एरिया से जाते हैं कुछ समय के बाद या फिर इंडियंस को यहां पर पेट्रोलिंग के लिए अलाउ किया जाता है तो तो हम मानेंगे कि हां इस प्रकार का कोई समझौता इंडिया और China के बीच उस समय हुआ था। या फिर देखो निरुपमा राव जो फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं, उनका तो एक बात यह भी बोलना है कि शायद इंडिया और China बॉर्डर डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए अब तैयार है। इंडिया ने China को सिग्नल दिया है कि थोड़ी बहुत कंसेशन हम आपको देने के लिए तैयार हैं, आप बॉर्डर डिस्प्यूट सोल्व कीजिए। मतलब हमारे इंडिया और China के बीच ऑलमोस्ट चौंतीस सौ किलोमीटर का जो बॉर्डर है, जिन भी एरियाज में डिस्प्यूट है, हम दोनों मिलकर सहमति बनाने की कोशिश करते हैं। कुछ कंसेशन हम आपको देंगे, कुछ कंसेशन आप हमें दीजिए, और पिछले सत्तर सालों से जो ये डिस्प्यूट चला आ रहा है इसे हम सोल्व करते हैं। ऐसा सिग्नल प्रधानमंत्री मोदी ने चाइनीज को देने की कोशिश की है। ये बोल के हमारे यहां पर कोई घुसपैठ नहीं हुई है। देखो एक बात साफ है, जो भी हमने डिस्कशन की, एक बात साफ है कि ये जो एरिया है ना, इस एरिया में China की प्रेजेंस फिलहाल काफी जबरदस्त है। ये जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, आप ये लोकेशन देखिए, ये जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, यहां पर चाइनीज ने अपने स्ट्रक्चर्स बना लिए हैं। यहां पर देखो तो काफी बड़ा स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है China की आर्मी के पास। जो लोग मिलिट्री एक्शन की बात करते हैं उन्हें ये चीजें समझनी चाहिए। एक तो China के पास स्ट्रेटेजिक एडवांटेज, दूसरा China की आर्मी पाकिस्तान की आर्मी नहीं है। टू बी रियलिस्टिक, China की आर्मी फिलहाल इंडिया से स्ट्रांग है, तो इसलिए मिलिट्री एक्शन देखो पॉसिबल नहीं है। और वार तो कोई नहीं चाहता, ना China चाहता है ना इंडिया चाहता है। एक पॉसिबल कंसिक्वेंस इसका यह हो सकता है, जैसे सुमदुरुंगचू वैली में जो कुछ हुआ था उन्नीस सौ सतासी में, इंडिया और China की फोर्सेस आमने सामने आ गई थी अच्छी खासी संख्या में और काफी सालों तक आमने सामने रही। सात सालों बाद चाइनीज उस रीजन पर जहां पे वो आए थे उसको छोड़ के वापस चले गए थे। उसी प्रकार से हो सकता है कुछ समय के लिए चाइनीज यहां पर रहें इस रीजन में और बाद में वो फिर से पीछे चले जाएं और इंडियंस को अलाउ कर दिया जाए Finger एट तक पेट्रोलिंग करने के लिए। तो अभी साफ नहीं है क्या होगा, आने वाले दिनों में देखना होगा कि हमारे सैनिक यहां तक पेट्रोलिंग कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं। तो ये हमने कुछ पॉइंट्स को एनालाइज किया इस आर्टिकल में। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.